सावन के पवित्र महिने में भगवान शंकर की सवारी नंदी पी रहे हैं दूद बरेली नंदी के दूद पीनी की जानकारी होते ही मंदिर में लगी भक्तों की भीड लोग मान रहे हैं भगवान का चमतकार चमत से दूद पिलाते ही दूद हो जा रहा है खतम मीरगन के सैजना गाउं का इस्तिशिव मंदर का मामला ये अंद विश्वासा ये सत्य जाच के बाद ही चल जाएगा पता कहते हैं आस्ता बड़ी कोई ताकत नहीं होती साथ ही आस्ता से बड़ी कोई कमजोरी भी नहीं है बरेली शहर से 50 किलो मीटर दूर मीजगन थाना छेट के सैजना गाउं इस्तिशिव मंदर में भगवान शिप के वहां नंदी जी के मंदर में दूद पिलाने की चर्चा क्या शुरू हो गई कि भक्तों की लाइन लगनी शुरू हो गई ये सावन के महीने में चर्चा से लोगों का उस सुक्ता चरम पर पहुच गई है दरसल मंदर में सावन होने के चलते बहां कुछ गाउं की कुवारी लड़कियां दूद गिलास में लेकर भगवान शिप जी को उनके बाहन नंदी बाबा पर दूद चड़ाने आई थी भई आस्ता पर चर्चा होते ही लोग एक के बाद एक दूद पलाने लगे लोगों को कहना है कि ये चमतकार और उन्हें पहली बार ये चमतकार देखा है कुलकर वालाव देखा हो घर बाद इच के बाद इस डिच पल्यात को कहने हुआ आस्ता प्लाद जी है और जिया को कहने लेवी, खर प्लिद़ थी अन्यों, खर गगर ऑन कितौन रहते है मैं बहु प्लिंट जा रहते है आपका नाम? ज़रा नाम संजय सेव क्या मामला मंदर पे? मामला यह है कि हम दोना दाग है यह जो है दूद पीती है हम दी निमान चे दे लेगा आज हमने पहली बार यह देखा आपने हाथे दे पिलाया तो बासम में नंदी बापा ने दूद पी आए पी आए बास नहीं हा इस दो में भी लगातार पी रहे हैं किस समय से यह हो रहा है? यह लगब गया घंटा हो गया हमाने प्रदांब बापा ने पी रहे हैं अगर ने जी निउस से जुले रहने के लिए चैनल को सस्क्राइब करें और बेल आइकन को दवाना ना भूलें